हेलो एन वेलकम गाई स्वागात आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल पर तो कैसे आप सब उम्मिद करता हो अच्छे होंगे बढ़िया होंगे बाई तो देखिए फटक से जाके पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि आपका भाई ऐसी इंफोर्मेटिव जा यह तरीका है और इसी तरीके से आप लोगो को भी काम करना है जहीं काम करोगे जहीं नाम मिलेगा यहीं तो फायदे है भाई ठीक है तो चले वीडो को सुड़ू करते तो देखिए भाई जितने भी s3 bs4 से पहले का बाईक है और जिसमें led में करके में जो पॉइंट है जि तो हैलोजन का पावर होता है, वो बहुत कम होता है, रस्त पर चलाने जाओगे ना, तो आपको कुछ नहीं दिखेगा, ऐसा लगेगा कि बाइक में हमारा लाइट ही नहीं है, तो इसी वज़ाई से हम लोगों को LED मजबूरां डालना पड़ता है, ठीके, तो इसका जो प्रॉ हमारा ignition switch की जो कपलर है, इस में से आपको ढूंड़ना है कि कौन सा पिन पर हमारा जो वाड़ा वोल्ट का सप्ला है, 12 वोल्ट का सप्लाई वो नहीं मिल रहा है, देकि इस पिन पर मिल रहा है, इस पिन पर भी मिलेगा, कब मिलेगा, जब हम ignition को on करेंगे, तो उसी पिन पर भाई, color coding भी देख सकते हैं आप लोग, कोशिश करूंगा आप लोग को दिखाने की, color coding है, red में black, ठीके, red में black पट्टी, तो भाई, ये जो wire होता है, इस में हमको connection करना है, इस में से एक wire हमको उठा लेना है, ठीके, क्योंकि ये ही है, say connection, ठीके भाई, तो देखिए, red मे black पट्टी वाले, जो pin है, उस में हम लोग डालने वाले है, ये जो connection है, उस में से लेने वाले connection को, और वो किदर जाके जोड़ेगा, उसे भी दिखाड़ा हो में आप लोग को, ठीके, थोड़ा सा wait कीजिएगा, ओके, तो देखिए भाई, इस में से हम लोग connection ले लेंगे, और उसके बाद जाके, किदर जाके आप लोग को जोड़ना है, सब कुछ दिखाऊंगा, और भाई, ग्लामर बाईक है आज हमारे पास, और इस ग्लामर का, बेस त्री वाला मोडल है, क्योंकि इसमें भी light कम है भाई, रस्ते पे दिखाई नहीं देता है, जब रात को दूस कि कोई नुकसान ना हो, कभी कबर क्या होता है भाई, यह जो ignition से connection हमारा निकालता है, कभी कबर मैंने देखा है कि इसमें भी बहुत सरे मेकानिक भाई हमारा गलती करे बैठते, वो किदर है, जो यह जो पिने, जिसमें बड़ा वोल्ट का सप्लाय आटोमेडिक आ रहा है, ह आपका ignition on रहे, या off रहे, स्विच को, लाइट को हर वक्त, भाई, सप्लाय मिलता रहेगा, और स्विच दबाएंगे, तो लाइट आपका जलता रहेगा, आपका ignition बाईक में चाबी हो, या ना हो, ठीके, तो देखिए, यह जो वायर हमने निकाला, उसको लाके हम जोड रह है किस से, यह जो येलो वायर, लेट हेंडल वार स्विच, जो हमारा होता है, स्विच के जो कपलर होता है, उससे जब निकाला था, जो येलो वायर, उसमें हमको इंस्टॉल कर लेना है, और यह प्रोपा तरीके से काम करेगा, क्योंकि यह जो येलो वायर है, इसका जो जो है headlight में जो headlight है वो जलता है तो उसी switch का main input है यह yellow वाला wire आप लोग को ध्यान में रखना है ठीके तो ऐसे करके आप connection कर दीजिए बिलकुल पूरी एकदम सही तरीके से यह connection हो जाएगा ठीके अच्छी तरीके से tape कर लेंगे क्योंकि अभी कबर क्या होता है सही तरीके से tape ना करने से यह body touch होकर wiring को जलाते है साथ में बाड़ बाड़ fuse उडने का जो reason होता है यह भी है कि प्रोफ़त तरीके से जिस wiring में cut बगड़ा क्या गया है attach क्या गया है उसको सही तरीके से tape बगड़ा नहीं किया जाता है ठीके और देखिए आप लोगों को पता होगा कि हमारे चैनल पर जितने भी वाइरिंग रिलेटेड जो कनेक्शन हम करते हैं तो कोशिश करते हैं हमेशा कि हमारा जो वइडिंग में कट बगाड़ा ना लगाने की ठीके तो चलिये आपको प्रौपर डीटेल से दिखा रहा हो कि हमारा and द्हान देने वाली बात है क्योंकि देखिए यह जो कनेक्शन क्या है डारेक्ट बैटरी से वोल्टेज हमारा आ रहा है ठीक है तो हर वक्त नहीं जलाना है भाई यह भी एक ध्यान देने वाली बात है अगर ज्यादा जलाओगे तो बैटरी आपका बैट जाएगा कभी कबर क्या करता है भाई कि किसी ज होता है उसको LED लगाना है ने तो बैटरी आपका जल्दी डाउन होगा ओके इतने बात तो समझ में आई ही गया होगा ठीक है भाई तो यह बातों को भी ध्यान में रखना पड़ेगा अप लोगो ओके देखिए प्रपर तरीके से आपड़ी पर भी काम कर रहा है तो भाई इस वीडियो में इतना ही मिलेंगे दूसरी कसी वीडियो में तब तक सब स्वास्थ रहना कुछ रहना अपना खयाल रखना हर हर महादेब थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो